हेलो एवरिवन आजके XML वीडियो टुटोरियल में हम पढ़ेंगे XML DOM के बारे में DOM होता क्या है DOM DOM का मतलब है document object model तो document object models हम क्या कर सकते हैं हम किसी भी XML को parse कर सकते हैं उसके different elements को उसके child elements को access कर सकते हैं manipulate कर सकते हैं एक programmer modify कर सकते है XML के contents को और new elements को भी create कर सकते हैं So DOM document is a collection of nodes और pieces of information organize इन्हें hierarchy अब DOM क्या करता है जो documents है या जो nodes हैं उनको एक hierarchy की form में रखता है जो एक tree-based hierarchy होती है तो अगर हमारे पास एक XML है suppose like this college college के अंदर एक element है मेरे पास for example class और एक है में पास title और further title के अंदर मेरे पास है gender for example तो अगर एक ऐसे XML है मेरे पास तो DOM क्या करेगा इसको hierarchy की form में रखेगा tree-like hierarchy तो उसमें क्या होगा सबसे उपर तो आपका आएगा college क्योंकि college जो है वह root element है आप college ही कितने elements है एक class है और एक title है तो यहाँ पर हम दो बना सकते है class and title और further title के अंदर के gender तो इस तरह से एक tree की form में tree-like hierarchy की form में DOM document को रखा जाता है इट defines a standard way to access and manipulate documents अब suppose मुझे class element को access करना है तो मैं बहुत easily एक standardized way में class को access कर सकता हूं programmer can modify, delete their content and can also create new elements elements, their content, text and attributes are all known as nodes तो जी जो element है class यह क्या है एक node है similarly title gender भी एक node है हमारे पास तो जितने भी elements उनका text और उनके attributes वो सब nodes कहला तो यह तो था हमारा DOM के बारे में तो xml DOM का example देखने से पहले एक बार मैं आपको दिखाऊंगो HTML में भी DOM होता है तो उसको हम कैसे use करते है तो suppose करो आप HTML के अंदर मैंने एक tag लिखा था h2 इसका मैंने id दिया demo और इसका मैंने कोई भी text को set नहीं किया ठीक है तो एक मैंने element बनाया h2 उसका मैंने attribute बनाया id और उसको value दे दी demo अब देखिए एक button बनाता हूँ मैं button type का element और on click पे मैं इस element को access करने की कोशिश करूँगा DOM के concept के according तो उसके लिए हम क्या करना होता है html के अंदर document dot get element by id और जो id आपने लिया था suppose यहाँ पर लिया था आपने डेमो तो यहाँ पर हम लिख देंगे demo और मुझे इसकी value set करनी है change करनी है तो मैं क्या लिखूँगा dot inner html और जो भी मुझे नया वर्ड लिखना सपोस हेलो यह आपका क्या बन जाएगा एक html dom का example है जिसमें हम element की value को set कर रहे change कर रहे button की click पे इसी तरह से हम xml के अंदर भी dom की concept को use कर सकते है elements को access करने के लिए example मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ उसके बाद मैं आपको example को explain कर दूँ अब पूरा तो यह हमने xml यूज करनी है अपने प्रोग्राम के लिए आप देखिए मैंने यहाँ पर लिखा किया है simple एक college की xml बनाई है इसमें college एक root element है उसका branch tag है जिसमें मैंने लिया है पहले category it उसके students hod then branch की category EC उसके students और hod का नाम तो देखो xml की dom में जो पहली चीज आपको सीखनी है वो क्या है कि how to get the value of an xml element so यहाँ पर लिखेंगे get value of an xml element किसी भी xml element की जो value है वो हम कैसे पता कर सकते हैं ठीक है तो उसके लिए आपको जो लिखना है जो code लिखना है वो कच ऐसे लिखना है कोई भी एक variable आप लेजिए suppose t is equals to xml doc dot get element by tag name get elements by tag name और उसके अंदर आपको उस element tag का नाम देना है suppose मुझे student की information चाहिए तो मैं लिख दूँँ है यहाँ पर students अब कौन सा student 0,1 so for example अगर मुझे पहले वाले की चीए तो मैं लिखूँ हूँ है यहाँ पर 0 dot node value इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह है इस वाई particular statement का मतलब यह है कि xml जब parsing करेगा dom parser से तो सर्च करेगा elements by tag name जिसका नाम है student तो वह किस-किस tag को देखेगा एक तो इस tag को देखेगा और एक इस tag को देखेगा एस statement से जिसमे student tag का use हो रहा है उसके बाद 0 that means अगर यह सबसे पहले है 0 1 तो अब वह सिर्फ इसको consider करेगा उसकी भी child nodes 0 कोई child nodes को हमें नहीं लेना इसमें कोई है भी नहीं वैसे then node value अब इसकी node की value के 60 तो जो output आएगा इसका अगा प्रिंट कराता हूं किसी तरह html में तो इसका output आएगा मेरे पास 60 अब इसी तरह मुझे इसकी वैल्यू प्रिंट करनी थी तो हम क्या लिखेंगे इसकी जगे आपको लिखना है 1 और आगे का सेम रहेगा dot child nodes 1 dot node value अब इसके case में जो output आएगा आपका 1 जो हमने लिया है तो output आएगा आपका 100 output आप यहाँ पर लिख सकते हो अब आपका आएगा 100 तो इस तरह से हम xml ढॉम् को यूज कर सकते है तो जैसे हमने यहां पर कुछ properties को और methods को यूज किया TOM के ऐसे और भी सारह है तो जैसे हमने यहांपर क्या प्रोपयृटी यूज करई है एक तो हमने जो property का यूज किया है यहां पर वह है यह node value यहfrly होती है xml-dom की और एक method को यूज के get elements by name ऐसे बहुत सार एक properties और elements हैं जिसके बारे में आपको यह बार ब्रीफ मता देता हूं कि क्या उनकौन से होते हैं तो देखिए xml की properties हैं सबसे पहली property होती है x.nodeName और यहां पर जितना भी यह x है x का मतलब है यहां पर node object मतलब आप जिस current node को refer कर रहे हो उसका object तो पहला है x.nodeName यह क्या return करेगा यह क्या value access करेगा name of x जो भी उस node का name होगा उसको यह access करेगा second node value जो हमने use किया था तो इसका मतलब है value of x then x.parentNode तो suppose अगर x यह वाली node है और इसकी parent node y है तो basically x.parentNode का क्या मतलब है कि वो y को अब point कर रहा है so it means parentNode of x then x.childNodes अगर x के child है z and for example b तो अब वो किसको access करेगा childNode से z और b को so इसका मतलब है childNodes of x then x.attributes अगर x का मैंने कोई attribute दे रखा है for example category वगेरा तो अब वो इसको access करेगा with the help of x.attributes तो इसका मतलब है attributes of x तो यह है xml की dom properties ऐसी कुछ method से सबसे पहला method है जो हमने use भी कहा था x.getElementsByTagName और यह जो name है इसको आप अपने tag से replace करोगे so in this replace name with tag name और यह क्या करेगा it get all elements with specified tag name तो जितने भी elements होंगे जिनका name इससे match करेगा वो सबको यह return करेगा then x.append child इसका मतलब है that we are inserting a child node to x अगर मुझे इसमें एक और node को insert करना है for example c तो मैं इसको use कर सकता हूँ अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे x.append child c तो एक node बन जाएगी c x की child then x.remove child इसका क्या मतलब है it removes a child node from x so for example अगर मुझे z को remove करना है तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एक्स डॉट रिमूफ चाइल्ड जैड तो उसके बाद क्या होगा आपका यह जो जैड है यह डिलीट हो जाए रिमूफ हो जाएगा तो यह था xml-dom की properties और उसके methods इस वीडियो में हमने basic देखा xml-dom का कैसे वह hierarchy के अंदर अपने document को handle करता है manage करता है फिर एक example देखा था हमने then we have also seen various xml properties and xml-dom methods thank you for watching the video please subscribe to my youtube channel for more such tutorials thank you